हेलो एवरीवन, मैं मिस Ali and you are watching Miracle Unique classes. इतनी अंधेरी रात में सुल्तान कहाँ ले जा रहा है यार मुझे? हम्म? कहीं सांप आपने काट लिया, सांप बिच्छी का इतना डर है यार, बारिश का मौसम है और इतनी अंधेरी रात। जल्दी से अपने मोबाइल का torch जलाओ तो। मोबाइल का torch? मेरे पास वो छोटा वाला मोबाइल नहीं है, कीपैड वाला जो मैं torch जलाऊं। ये बोलिए ना कि flashlight जलाओ। तुम्हें क्या पता है flashlight के बारे में? आपको क्या पता है torch के बारे में? मैं बताता हूँ तुम्हें, ध्यान से सुनो। तुम्हें क्या लगता है कि जो कीपैड का मोबाइल होता है उसमें जो torch दिया रहता है उसे torch कहते हैं, और जो हमारा स्मार्टफोन होता है टच वाला मोबाइल, उसमें जो torch रहता है उसको flashlight बोलते हैं? तुम यही ना कहना चाहते हो? हाँ हाँ, बेशक मैं यही कहना चाहता हूँ। आप तो इतने अच्छे पढ़े लिखे हैं, इंग्लिश पढ़ाते भी हैं, है ना? शाहिद सर लोग आपको बोलते हैं, इंग्लिश के टीचर बोलते हैं, और फिर आप इसे torch बोल रहे हो। वो torch नहीं है, वो flashlight है। और वो वाला मोबाइल होता ना तो वो होता torch, लेकिन मेरे पास तो स्मार्टफोन है। सुल्तान देखो, तुम अभी मिसकंसेप्शन में हो, मैं तुम्हारी मिसकंसेप्शन को दूर करता हूँ। ऐसा क्या, बताइए तो सही। ठीक है सुनो, अमेरिकन और ब्रिटिश इंग्लिश के बारे में जानते हो, सुने हो? हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर, क्यों नहीं। हम लोग ज़्यादातर ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करते हैं, यानी 70 टू 80 परसेंट। रिटर्न रूप से देखा जाए तो ब्रिटिश इंग्लिश को ही फॉलो किया जाता है, और स्पोकन या डिवाइसेस जो होते हैं, सिस्टम्स होते हैं, उनको अमेरिकन इंग्लिश को फॉलो किया जाता है। चलो इतना तो जानते हो तुम, तो फिर तुमको ये प्रॉब्लम तो ज़्यादा नहीं होगी। चलो मैं तुमको समझाता हूँ। अमेरिकन इंग्लिश में हम torch को ही flashlight बोलते हैं, और जो ब्रिटिश इंग्लिश होती है ना, ब्रिटिश इंग्लिश में उसे हम torch कहते हैं। तो मोबाइल का torch हो या तुम्हारा वो सेल वाला torch हो, यानी बैटरी वाला torch, कोई भी torch को तुम flashlight बोल सकते हो। अगर तुम flashlight बोल रहे हो तो समझना कि मैं इंग्लिश, अमेरिकन इंग्लिश कह रहा हूँ, यानी अमेरिकन इंग्लिश में मैं बोल रहा हूँ। और अगर तुम torch कहते हो तो उसे तुम समझना कि मैं ब्रिटिश में बोल रहा हूँ। तो जो कीपैड का मोबाइल है, ठीक है, उसे भी तुम flashlight बोल सकते हो। भले लोगों को सुनने में हंसी आ जाए कि देखो कितना बड़ा बेवकूफ़ है, इसे flashlight बोल रहा है torch को, ठीक है। और ठीक इसके ऑपोजिट जो हमारा स्मार्टफोन है ना, टच वाला मोबाइल, टच वाला मोबाइल, उसे तुम torch कह सकते हो। भले लोगों को ऐसा लगे कि तुम बहुत बड़ा मूर्ख हो, वो बात अलग है, लेकिन शायद उनको ये पता नहीं है कि torch और flashlight एक ही चीज़ होती है, बस अमेरिकन और ब्रिटिश इंग्लिश का फ़र्क होता है, ठीक है। तो फिर से एक बार बता दूं कि मोबाइल कीपैड का हो या कोई भी हो, या बैटरी वाला torch हो, सेल वाला torch हो, जो भी torch हो, उसे तुम अमेरिकन इंग्लिश में flashlight बोल सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो आगे से मुझे मत पढ़ाना, क्योंकि मैं तो इतने सारे बच्चों को पढ़ाता हूँ, हज़ारों बच्चों को पढ़ा चुका हूँ और सैकड़ों बच्चों को हर दिन पढ़ा करके आता हूँ, और तुम मुझे ही समझाने लगे। सॉरी सर, मुझे पता नहीं था इस बारे में। खैर कोई बात नहीं है, रुकिए मैं अपना torch जला लेता हूँ मोबाइल का। हाँ बेशक जला लो, नहीं तो कहीं सांप ना काट ले, है ना, बारिश का मौसम है और अंधेरी रात है। तो ठीक है सर, रुकिए मैं बस अभी जलाता हूँ। ओके ओके जला लो। तो सुल्तान, ये मिसकंसेप्शन तुम्हारी दूर हो गई ना, आज के बाद तो गलती वलती नहीं करोगे, मिसअंडरस्टैंड तो नहीं करोगे ना? नहीं सर, इतने बढ़िया तरीके से आपने समझा दिया, अब कोई दिक्कत मेरे साथ नहीं होगी। वेरी गुड, मुझे भी यही उम्मीद थी तुमसे। ओके तो चलो जल्दी जल्दी चलते हैं, रात काफ़ी हो गई है और इतनी अंधेरी रात है।
सो डियर स्टूडेंट्स, ये मैंने आज आपके गलती का एक पर्दाफाश किया। गलती नहीं थी, ये आपकी मिसकंसेप्शन थी, मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो आप भी ऐसा सोच रहे होगे ना, लेकिन आज के बाद से आप ऐसा नहीं सोचोगे, क्योंकि आपको पता चल चुका है कि flashlight और torch के बीच का फ़र्क क्या है। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना, उन लोगों तक पहुंचाना जो लोग मिसकंसेप्शन में न जाने कितने सालों से पड़े हैं। और हाँ, कमेंट के ज़रिए भी बताना वीडियो कैसी लगी, और ऐसी वीडियोज़ और भी चाहिए वो भी कमेंट में लिखना कि सर ऐसी वीडियोज़ हमें बहुत अच्छी लगती है, आप इसके बहुत सारे पार्ट्स बनाइए। आप 33 तो बना चुके हैं, इसके 100 पार्ट्स कम से कम दीजिए, और मैं 100 से भी ज़्यादा देने की कोशिश करूँगा। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तुरंत ही मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.